Hello Friends, My Pacific Wall में आप सभी का स्वागत है Friends, दिवाली के अगले दिन हम लोग गोवर्धन महाराज की पूजा करते हैं ये दिन में गाएं के गोवर्धन महाराज की पूजा की जाती है गोवर्धन महाराज की पूजा कैसे करनी है? इसकी बहुती सरल विधी आज की वीडियो में मैंने बताई है गोवर्धन की जब हम पूजा करते हैं तो एक प्लेट में ऐसे स्वास्तिक का चिन बना लेते हैं इसके बाद हम लोग दूद लेते हैं तो देखे जो गोवर्धन महाराज की नाभी है इसमें दूद भर लिया जाता है और हमारे यहां यह पूजा लड़के करते हैं तो इसलिए मेरा बेटा यह पूजा कर रहा है मेरा बेटा आपको करके दिखाएगा यह पूजा मैं आपको बताती जाओंगी तो देखे जब हमने नाभी में भर लिया है अब इसके पास ही हम लोग दिया रख लेते हैं इसके बाद जो स्वास्तिक बनाया था है उस पर हम गनेश जी रख लेंगे जो सुपारी से गनेश जी बने होते हैं उसके बाद सबसे पहले गनेश जी को तिलग करते हैं इसके साथ ही फिर हम लोग गोवरधन महराज को तिलग करते हैं साथ ही जो हमने चांद और सूरज बनाए हैं उनको भी हम लोग तिलक करते हैं क्योंकि चांद सूरज का भी हमें साथ में ही पूजन करना होता है इसके बाद जब सब को तिलक कर लिया जाता है दिये का भी हमें यहाँ पर पूजन करना है तो दिये को भी हम तिलक करेंगे उसक को अकसत समर्पित करेंगे तो यहां पर देखिए जैसे तिलक लगाने के बाद उस पर चावल लगाये जाते हैं इसी तरह से तिलक लगाने के बाद सभी को यहां पर चावल समर्पित किये जाएंगे इसके बाद हम लोग कलावा समर्पित करते हैं तो यहां पर वस्तर सवरू को कलावा समर्पित करेंगे तो देखिए यहां पर मैंने चांद सूरुज को भी कलावा समर्पित कर दिया है इसके बाद हम जो जल का लोटा लेंगे उस पर भी तिलक कर लेंगे और साथ में हम कुछ दक्षिना समर्पित करेंगे अब हम दिया जला लेंगे और देखिए इसक बी हो तो आप बगर फूल के भी पूजा कर सकते हैं उसके बाद हम लोग भोग समर्पित करेंगे तो देखे खील पताशे का हमें भोग समर्पित करना है और इस तरह से हम गौवरदन महराज को गनेश जी महराज को चंदर मा को सूर्य देवता को सभी को हम लोग भोग के दोब गॉर्दन भी और धोन मोर्ट काड़ों होई और अषłem और फृरी करों हों हड है। इसके अलावा आप 7, 11, 21 परिकर्मा कर सकते हैं तो देखे इस तरह से सभी लोग परिकर्मा कर लेंगे हमारे यहां पर पूरे परिवार में जितने भी लड़के हो हैं छोटे से बड़े तक सब इखटा मिलके यह पूजा करते हैं इस समय परिकर्मा की जाती है थोड़ी थोड यहां पर पूजा की जाती है उसके बाद हाज जोड़कर पूजा मेरे ही कम्यों के लिए शमाय आचना करते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए प्रार्थना करते हैं इस तरह से हमारे यहां पर गोवर्धन पूजा जाता है बहुत ही सरल तरीके से हम लोग पूजा कैसे करते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल माई पैसिफिक वोल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और बैल आइकन को भी प्रे ही